अलो फ्रेंड्स वेलकम बैक पावर अफ ट्रेडिंग इस टॉक के एक और अनलेसिस वीडियो में आप सभी का सौगत है तो आज के इस अनलेसिस वीडियो में हम लोग देखेंगे किल लोस को आप ये श्टॉक जो है आपको काफी अच्छा अप ट्रेंड में है और इससे पहले भी अगर आप देखेंगे प्रिवियसली भी ये श्टॉक जो है काफी अच्छा देली दे चुका है अल्मोस्ट आपको 100 के लेवल से ये जो है अभी आपको रिट्रेस करके फिर से 400 के लेवल पे तो इस इस टॉक को आज हम लोग इने इसलिए चुना है कि अगर आप मेरा प्रिवियस वीडियो देखते होंगे तो आपको पता है जो मैं इस इस टॉक को फोलो करता हूं और अगर आप इस इस टॉक को भी देखेंगे तो ये भी बिलकुल जो है आपको इसी तरह higher high higher low बना रहा है और साथ से साथ जो है फिर से ये आपको retrace back होके जो है retrace back होके आपको एक moving average के support पर है और यहीं पर इसने एक bullish candle बनाया है अब हम लोग इसमें अभी जो है कब buy करेंगे हम लोग इसमें buy करेंगे अगर यह आपको Monday के session में 400 के उपर अगर closing देता है almost अगर आपको last के 5 minute में अगर आपको यह लगे जो अब जो है यह candle 400 के उपर close होगा जब market end होने वाला है almost आपको 325-320 पे आपको पता चल जाएगा जो candle जो है कहाँ close होने वाला है तो अगर यह 400 के उपर आपको Monday के session में close होने वाला है तो आप उस time पे जो है इसमें अच्छा entry ले सकते हैं वो आपके लिए बहुत ही अच्छा entry होगा आपका stop loss होगा 300 यह आपको one day chart है इसलिए जो है आपका stop loss बढ़ा होगा आपका stop loss होगा यह level यह level इसलिए होगा क्योंकि अगर आप देखेंगे तो last time यहीं से जो है gap up open हुआ और एक अच्छा candle बना और इसके बाद से जो है rally continue किया उसके अद्से उस level तक नहीं किया है तो अगर आपको इस level पे market अगर इस level को break करता है अगर आप इस level को अगर break करता है तो फिर जो है stock में आपको एक अच्छा correction देखने को मिल सकता है तो इसलिए जो है यह आपको एक major support की तरह काम करेगा यहाँ पर आपको gap भी है और यहाँ पर अगर आप candle का strength देखेंगे तो बहुत अच्छा एक जो है बायर का strength आपको यहाँ पर दि आपका stop loss इस 300 के नीचे closing basis पे देगा अगर 300 के नीचे अगर daily chart पे candle close हो जाता है तो आपका जो है यह position से exit करना होगा आपको और entry आपको कब करना है अगर यह आपको 400 के ऊपर Monday के session में close देता है अगर 400 के ऊपर Monday के session में close नहीं देता है तो फिर आपको नहीं buy करना है क्यों भी round number 300 400 यह सब एक psychological resistance की तरह भी काम करता है और last time अगर आप देखेंगे तो stock जो है यहीं से आपको bounce back किया था तो यह level जो है अब आपको एक resistance की तरह काम करेगा तो अगर यह आपको 400 के ऊपर closing देता है तो फिर जो है इस stock में आपको एक अच्छा rally देखने को मिल सकता है यह stock जो है आपको 600 to 700 का level भी इसमें देखने को मिल सकता है लेकिन पहले एक बार जो है आप इस stock को 400 के ऊपर Monday के session में close होने दिजिए अगर सपोच यह Monday के session में नहीं close होता है आप लोग जो है इसमें position नहीं बनाईएगा एक पर अगर 400 के level के ऊपर close हो गया तो फिर आप जो है इसमें 300 के stop loss के साथ जो है इजिली आप जो है 600 to 700 के target के लिए इसमें आप जो है आराम से बैठ सकते हैं stock भी अच्छा है कफी अच्छा continuous uptrend में है market भी uptrend में है तो stock में जो है काफी अच्छा आपको return में मिल सकता है तो उमीद करते हैं आप लोग को analysis पसंद आया होगा आप लोगों को साड़ा logic समझ में आया होगा किस levels पर buy करना है और कहां पर आपको stop loss रखना है और क्या आपका exit level होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जो है आप लोग लाइक कर दे चैनल को subscribe कर ले और साथी साथ चैनल के description box में जो है